जैसा कि फ्रेंड्स मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि आप लोगों का जो S C V T U P का फ़र्स्ट मेरिट लिस्ट है, वो आज यानी कि 18 तारीख को जारी कर दी जाएगी। तो फाइनली दोस्त, आज आप लोगों की जो फ़र्स्ट मेरिट लिस्ट है आईटीआई की, वो यहाँ पर जारी कर दी गई है। इसको चेक कैसे करना है, इसके बारे में इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो शुरू होने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, देर ना करते हुए आपको हम इसके बारे में पूरी जानकारी दे देते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स, आपको आना है गूगल पे। गूगल पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा S C V T U P. जैसे ही friends S C V T U P आप सर्च करेंगे, नीचे आपको एक साइट दिखाई देगी कुछ इस प्रकार से। इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आएगा और उसके बाद कुछ इस प्रकार का होम पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको दो जो है रिज़ल्ट दिखाई दे रहे होंगे, एक जो है सरकारी का जो पहला वाला है और दूसरा आपका प्राइवेट वाला। यदि आपने प्राइवेट से अप्लाई किया है तो सेकंड वाले पे क्लिक कीजिएगा, यदि आपने सरकारी कॉलेज में अप्लाई किया है तो फर्स्ट वाले पे क्लिक कीजिएगा। चलिए मैं फर्स्ट वाले पे क्लिक कर देता हूँ। फर्स्ट वाले पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपसे कह रहा है कि तेईस आठ दो हज़ार बाईस यानी कि तेईस आठ दो हज़ार बाईस तक लास्ट डेट है आपको अपने स्कूल में जहाँ पर आपका नाम आया है वहाँ पर फॉर्म अप्लाई करने का, यानी कि एडमिशन लेने की फर्स्ट राउंड वालों की जो लास्ट डेट है वो तेईस अगस्त दो हज़ार बाईस रखी गई है। अब हम बात करते हैं कि आपको अपना नाम कैसे चेक करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना है, उसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पर आपको नीचे की तरफ सबमिट का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे सबमिट कर देना है। तो चलिए पहले मैं यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर और उसके साथ ही यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ, उसके बाद मैं आपको सबमिट करके दिखाता हूँ। तो दो सेकंड मैं यहाँ पर वीडियो को पॉज कर देता हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल दिया है और डालने के बाद अब यहाँ पर मैं सबमिट पे क्लिक कर दूँगा। जैसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर मैं सबमिट पे क्लिक करूँगा, सबमिट पे क्लिक करते ही यहाँ पर जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको देखिए यहाँ पर दिखाई देगा रैंक, यहाँ पर दिखाई देगा कि आपने फॉर्म किससे अप्लाई किया है, ग्रुप ए से। यहाँ पे आपकी रैंक क्या है, उन्नीस हज़ार एक लाख निन्यानवे हज़ार आठ सौ उनतीस, एक लाख निन्यानवे हज़ार आठ सौ उनतीस। और नीचे जब आप जाएंगे तो यहाँ पर देखिए आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। यहाँ पर देखिएगा, ये आप पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर लिखा होगा प्रथम चरण में आपका चयन की किसी संस्था व्यवसाय में नहीं हुआ है, कृपया निराश न हो तथा आगे के चरणों के परिणाम की प्रतीक्षा करें। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अगर आपका यहाँ पर नाम आ गया होगा तो आपको यहाँ पर आपका जो एडमिशन के लिए जो आपका प्रवेश पत्र जारी किया जाता है, वो आपको यहाँ पर download करने का ऑप्शन जो है वो दिख जाएगा। लेकिन अगर आपका यहाँ पर नाम नहीं आया होगा तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा और आपको सेकंड लिस्ट का जो है वो इंतज़ार करना होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको अपना नाम कैसे चेक करना है इसके बारे में इस वीडियो में मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया है। अब मैं आपको अगली वीडियो में इसके बारे में बताऊंगा कि यदि आपका नाम यहाँ पर आ चुका है तो फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, स्कूल में क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स जमा होने हैं, पूरी जानकारी अगली वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। तो आप लोग अगली वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि उसमें मैं आपके लिए फॉर्म से लेकर कैसे फ़ाइल बनाई जाती है वो पूरी जानकारी दूंगा। अगर आप लोग वो वीडियो देखेंगे तो आप लोग आसानी से एडमिशन ले पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।